नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel devdhara updates में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पुलिस भर्ती में बड़ा बदलाव और इस विभाग में भरे जाएंगे चपड़ासी के पद। HP staff selection commission board Hamirpur का जो है नया अपडेट आया उसके बारे में बात करेंगे और 300 पदों पर जो है भर्ती प्रक्रिया होगी इस विभाग में, जो इसमें की योग्यता दसवीं पास रहेगी। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। HP स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो हमीरपुर ने जो नया अपडेट सामने आई है उसमें एडमिट कार्ड जो है पोस्ट कोड आठ सौ अट्ठासी के लिए जो है जारी हो चुके हैं, जिसका एग्ज़ाम आपका चार अप्रैल 2021 को होना है। तो आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जो है चेक कर सकते हैं अपना एडमिट कार्ड। और दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं हिमाचल चंबा में कैंपस साक्षात्कार से भरे जाएंगे जो है तीन सौ पद, इस दिन होंगे इंटरव्यू। हिमाचल में बेरोज़गार युवाओं के लिए चंबा में कैंपस साक्षात्कार के माध्यम से जो है रोज़गार मिलेगा। प्राइवेट कंपनियां करीब 300 पदों पर जो है युवाओं की भर्ती करेगी। यह कैंपस साक्षात्कार जिला रोजगार कार्यालय चंबा में पहली और तीन अप्रैल को जो है आयोजित किए जाएंगे। यह जानकारी जिला रोजगार अधिकारी अरविंद सिंह चौहान ने दी है। उन्होंने बताया कि पहली अप्रैल को अलायंस स्टाफिंग सर्विस के द्वारा M Bros automotive private limited Baddi और एम टी ऑटोक्राफ्ट के लिए साक्षात्कार लिए जाएंगे। एम टी ऑटोक्राफ्ट बद्दी में जो है एक सौ पचास पद है और M Bros automotive private limited में जो है पचास पद है। इसमें कुल सौ पद ट्रेनिंग के भरे जाएंगे और योग्यता जो है पाँचवीं पास या अधिक मांगी गई है और इसमें आपकी आयु सीमा जो है अट्ठारह से चालीस वर्ष तक मांगी गई है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस विभाग में भरे जाएंगे जो है चपड़ासी के पद। हिमाचल प्रदेश निर्वाचन विभाग में मुख्यालय संवर्ग व जिला संवर्ग कांगड़ा, बिलासपुर, कुल्लू और सिरमौर के अंतर्गत जो है दैनिक मजदूरी पर चपड़ासी वर्ग के फोर्थ क्लास के जो है योग्य उम्मीदवारों के आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो कुल पोस्ट इसमें नौ रहेंगी और एससी का एक पोस्ट रहेगी उसमें, यूआर चार पोस्ट, ओबीसी जो है दो पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के दो पद रहेंगे इसमें। जिला कैडर वार जो है रिक्तियाँ शिमला कैडर के लिए दो पद, एक एससी और एक यूआर के लिए, और कांगड़ा कैडर के जो है चार पद रहेंगे, यूआर के तीन, ईडब्ल्यूएस के एक, और बिलासपुर कैडर के एक पद ईडब्ल्यूएस का जो है रहेगा। कुल्लू कैडर के लिए एक पद जो ओबीसी का रहेगा और सिरमौर कैडर के लिए एक पद जो ओबीसी का रहेगा। योग्यता आपकी इसमें दसवीं पास होगी और आयु सीमा जो है एक एक दो हज़ार इक्कीस कर तक जो है अठारह वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम जो है आपकी आयु पैंतालीस वर्ष होनी चाहिए। तो सैलरी की बात करते हैं तो दो सौ पचहत्तर रुपये आपको प्रतिदिन के हिसाब से पे किया जाएगा। आवेदक को आवेदन पत्रों के सबसे ऊपरी भाग पर उस जिला कैडर का नाम लिखना अनिवार्य होगा, जिसके अंतर्गत वह चपरासी के रिक्त पदों पर जो है नियुक्ति हेतु आवेदन करने जा रहा है। आवेदन कैसे करें? अभ्यर्थियों को सभी दस्तावेजों के साथ आवेदन पत्र, मूल्यांकन प्रपत्र सहित आवेदन करना होगा और आवेदन पत्र हिमाचल प्रदेश के जो निर्वाचन विभाग ब्लॉक नंबर अठतीस S D A complex कम्यू कसुम्पटी शिमला सतारह दस ज़ीरो नौ पर स्पीड पोस्ट या खुद आकर भी जमा कर सकते हैं। तो लास्ट डेट इसकी अप्लाई करने की जो है तीस अप्रैल 2021 रहेगी। दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस रिक्वायरमेंट 2021 के बारे में। तो इसमें आपके टोटल पोस्ट जो है तेरह सौ चौंतीस पोस्ट भरी जाएगी, जिसमें कि ड्राइवर की जो है पोस्ट इक्यानवे पोस्ट रहेंगी। और इसमें नई अपडेट है कि सौ रुपये आपसे जो है आवेदन फ़ीस के साथ कोविड शुल्क लिया जाएगा। और दूसरी इसमें बड़ी अपडेट है कि जो आपका ग्राउंड पहले होता था, अब ग्राउंड से पहले जो है रिटन टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद आपका ग्राउंड होगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।